पाँच जगह रोककर और बमबाजी और गोलीबारी उनके सामने होती रही। Manipur यूनिवर्सिटी में असम राइफल्स भी हैं, उन लोग के सामने भी फायरिंग हुई। उन लोग किसी भी तरह से वहाँ से बचकर यूनिवर्सिटी कैंपस में आए। यूनिवर्सिटी कैंपस में भी गोलाबारी हुई।
किया हाँ।
बाह, बाहरी लोग को छोड़ करके जो उनके कम्युनिटी के जो दुश्मन थे उन लोग को टारगेट करके मारा जा रहा था।
हाँ, हाँ।
गर्ल्स हॉस्टल नंबर फाइव में भी हमला होने वाली है तो कुछ लोग वहाँ गए। तो दिन भर में ऐसा ही होते रहा और सारे रूम को चेक कर करके सामान निकाल करके और जलाया जा रहा था। फिर रात हुई, रात को लड़की लोग बहुत ज़्यादा डर गई थी तो भीसी गए लड़की लोग के हॉस्टल में।
इतना उन लोग को डिप्रेशन में चले गए थे हमारे सब बच्चे, जो जाने के लिए कभी तैयार ही नहीं हो रहे हैं जो हम लोग जाएँगे, चाहे वहाँ पर जाके एग्ज़ाम देंगे, चाहे पढ़ेंगे। क्यों थे? आज दो लड़की को निवस्त्र करके पचास सौ आज हम बोल नहीं पा रहे हैं। मेरा खुद का शरीर में एक खुद औरत होके हमको इतना मैंने शर्म महसूस हो रहा है।
आज जिस तरह से कल हमने देखा कि एक बच्ची को गैंग रेप किया गया और निर्वस्त्र करके घुमाया गया, ये भारत के लिए कितनी शर्मनाक है। आज हमारी भारत माँ रो रही हैं, हमारी बेटियाँ रो रही हैं।
दो महीने से ज़्यादा का वक्त हो गया, Manipur जो है वो जल रहा था। हालाँकि मानसून सत्र की शुरुआत होनी थी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 30 सेकंड का बयान जो है वो जारी करते हैं और कहते हैं कि सब कुछ ठीक हो जाएगा और बड़ी कार्रवाई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। हमारे साथ इस वक्त Manipur यूनिवर्सिटी के सन्नी कुमार हैं। सन्नी बिहार के रहने वाले हैं और सन्नी जो है वो ये बताइए कि Manipur में जो है सब कुछ हो रहा था, आप उसी कॉलेज वहाँ यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे थे, कब से ये शुरुआत हुआ है?
तीन मई को वाइस प्रेसिडेंट आए थे वहाँ, तो हम लोगों को डिपार्टमेंट, कोरियन डिपार्टमेंट के लोगों को वहाँ welcome के लिए हम लोगों को खड़ा किया।
हम्म।
और फिर हम और भी मेरे डिपार्टमेंट की सारी लड़कियाँ थी, तो हम लोगों को लड़कों, दो लड़के थे, तो हम वो welcome होने के बाद हम लोग अपने अपने हॉस्टल चले गए। और लड़कियों के एक ग्रैंड होटल है इम्फाल में, वहाँ एक परफॉर्मेंस करना था।
हम्म।
तो उन लोग दो तीन दो फॉरेनर टीचर प्रोफेसर के साथ वो ग्रैंड होटल गए। परफॉर्मेंस करके उन लोग जब वापस लौट रहे थे तो उन लोग के वो वायलेंस राइटर्स बहुत सभी लोगों ने चार पांच जगह रोककर और बमबाजी और गोलीबारी उनके सामने होती रही।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन लोग किसी भी तरह से वहाँ से बचकर यूनिवर्सिटी कैंपस में आए। यूनिवर्सिटी कैंपस में भी गोलाबारी हुई। जैसे कि आप लोग को पता होगा कि Manipur यूनिवर्सिटी में असम राइफल्स भी हैं, उन लोग के सामने भी फायरिंग हुई।
हम्म। हम्म। हम्म।
और फिर उस रात को हम लोगों ने सारे लोग गेट बंद करके अपने घर रूम में बंद थे और हर एक हॉस्टल में आकर के आईडी चेक कर करके सबको देखा जा रहा था। अगर उसमें अगर कोई उसके अनदर टारगेटेड कम्युनिटी के लोग, बाह, बाहरी लोग को छोड़ करके जो उनके कम्युनिटी के जो दुश्मन थे उन लोग को टारगेट करके मारा जा रहा था।
हम्म। मतलब कोई बाहरी था तो उनको चेक किया जा रहा था। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
और उसमें किसी बहुत लोगों को हमने भागते हुए हॉस्टल से भी मैंने देखा।
हम्म।
और सुबह हुई, सुबह कुछ नॉर्मल रही, लेकिन हम लोग कुछ स्टूडेंट थे जो दूसरे हॉस्टल में थे दो, तो हम लोग सोचे अपने सारे स्टूडेंट के साथ एक हॉस्टल में चले जाएँ।
हम्म।
वहाँ गए तो फिर पता चला कि गर्ल्स हॉस्टल नंबर फाइव में भी हमला होने वाली है, तो कुछ लोग वहाँ गए। तो दिन भर में ऐसा ही होते रहा, सारे हॉस्टल में एक लिस्ट के तहत आते गए लोग और सारे रूम को चेक कर करके सामान निकाल करके और जलाया जा रहा था और जलाया जा रहा था।
हम्म। हम्म।
फिर हम लोग को भी डर था कि मेरे हॉस्टल में ऐसा हो अगर मेरा भी रूम तोड़ा जाए, बट हमने फिर शाम में शाम में जाकर वहाँ देखा तो मेरा रूम सेफ था, कोई दिक्कत नहीं थी।
हम्म। हम्म।
बट वहाँ के लोग बोल रहे थे कि आप लोग को कोई डर नहीं है, वो मेरा टारगेट कुकी लोग हैं, कुकी लोग के टारगेट मैतेई लोग हैं।
हम्म। हम्म।
बट फिर भी हम लोग बहुत डरे हुए थे क्योंकि कैंपस के चारों बगल गोलियाँ और बमबाजी की आवाज़ें आ रही थी।
हम्म।
फिर रात हुई, रात को लड़की लोग बहुत ज़्यादा डर गई थी, तो वीसी गए लड़की लोग के हॉस्टल में। तो वीसी ने आश्वासन दिया कि अगर आप लोग यहाँ से जाना चाहते हैं तो हम आपको कल सिक्योरिटी प्रोवाइड कराएंगे।
आप कब सन्नी, आप कब बिहार जो है वो लौट आए जब वहाँ पर ये वायलेंस हो रहा था?
हम लोगों ने चार मई को रात में तो सारा डिसाइड हुआ कि कब वापस जाना है, तो हम लोगों ने प्रोफेसर से बात की तो उन लोगों ने बोला कि अगर आप लोग का अनसेफ फील हो रहा है तो घर जा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो हम लोगों ने अपने अपने पेरेंट्स को कॉल करके फ़्लाइट की टिकट बुक करवाई क्योंकि हम लोग के पास वहाँ नेटवर्क नहीं थी।
हम्म।
तो उन लोगों ने फ़्लाइट की बुक टिकट बुक करके हम लोग के दिए और उसके बाद सुबह सात बजे के आसपास वो यूनिवर्सिटी से बसें खुली और फिर हम लोग एयरपोर्ट पे पहुँचे।
हम्म। अब क्या, अब क्या हो रहा है कि मणिपुर यूनिवर्सिटी जो है वो आप लोगों को बुला रही है, ये बात सामने आ रही है, तो क्या आप चाह रहे हैं कि अब फिर से अपनी पढ़ाई को जो है वो पूरी करने के लिए मणिपुर जाएं?
जी जी, ऐसा अगर वहाँ सारा नॉर्मल हो तो हम लोग जाने की सोच सकते हैं क्योंकि पेरेंट्स लोग अलाउ नहीं कर रहे हैं इस स्थिति में वहाँ जाने को, क्योंकि दो दो अढ़ाई महीना से ज़्यादा हो चुके हैं, हम लोग की पढ़ाई रुक चुकी है और कितने की ईयर ईयर लॉस भी हो चुकी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर हम लोग की ट्रांसफ़र की अगर कर दिया जाए तो हम लोग अपनी दूसरे यूनिवर्सिटी में कंटिन्यू स्टडी को कंटिन्यू कर सकते हैं।
मतलब मणिपुर नहीं जाना चाहते हैं आप, क्या चाहते हैं यूनिवर्सिटी या फिर सरकार जो है किस तरीके की मदद या किस तरीके की सुरक्षा आप लोग को दे, ये मांग है?
यूनिवर्सिटी से हम लोग रिटर्न में मांग रहे हैं तो उन लोग देने से मना कर रहे हैं।
क्या मांगा है यूनिवर्सिटी से?
यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी से रिटर्न में मांग रहे हैं कि आप हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी लीजिए, दीजिए कि हाँ हम लोग एग्ज़ाम ले रहे हैं और सारे आउटसाइडर आएंगे यहाँ।
हम्म। तो यूनिवर्सिटी ने क्या जवाब दिया?
यूनिवर्सिटी बोल रहे हैं कि हम रिटर्न में नहीं दे सकते हैं, आप लोग को आना होगा, एग्ज़ाम है इतने तारीख से स्टार्ट हो रहा है तो आप लोग को एग्ज़ाम के लिए आना होगा।
हम्म। मतलब जान की चिंता जो है वो नहीं करनी है, ये बात कही जा रही है।
जी, उन लोग बोले कि हम मेरे जान की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी हम खुद नहीं ले सकते हैं तो हम तुम्हारे क्या ले सकते हैं।
हाँ। एग्ज़ाम देने के लिए बुला रहे हैं।
हाँ, एग्ज़ाम देने के लिए बुला रहे हैं।
आप लोग की क्या चाहत है या फिर आप लोग किससे लगातार मिल रहे हैं?
हम हम लोग की चाहत है कि अभी कंटिन्यू ऑनलाइन स्टडीज़ कर दिया जाए और हो सके तो ऑनलाइन एग्ज़ाम दे करके हम लोग को सेमेस्टर कंप्लीट कर दिया जाए।
हाँ। हम्म।
उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे कि अगर नॉर्मल होगी तो जाएँगे, नहीं तो फिर ट्रांसफ़र के लिए हम लोग की आगे की प्रोसेस किया जाए।
आज प्रधानमंत्री भी बोल रहे थे, तो आपको नहीं लगता है कि सब कुछ अब ऑल is well जो है वो हो जाएगा उनकी बातों पर?
हमें नहीं लगता है कि अभी ऐसा, हम वहाँ के लोकल लोगों से, फ्रेंड लोग से बात कर रहे हैं तो उन लोग बोल रहे हैं कि अभी ये कुछ पता नहीं है कब तक चलेगा।
हम्म।
एक मेरे पचहत्तर दिन के बाद एक मेरे फ्रेंड से बात हुई जो कि मेरे ही क्लास का स्टूडेंट था, तो उससे बात हुई तो वो बोला कि अभी भी कुछ नॉर्मल नहीं है तो आने की अभी मत सोचो।
हम्म। हम्म। आप क्या सोच रहे हैं जो आपके साथ जो बिहार के बच्चे हैं वो लोग नहीं जाएँगे?
नहीं, बिहार के बच्चे को नहीं जाने, उनके पेरेंट्स अलाउ नहीं कर रहे हैं जाने को।
अच्छा, आप भी यही चाहते हैं?
जी जी, हम भी यही चाहते हैं।
आज जो मानसून सत्र में PM कह रहे थे उनके बारे में नहीं लगता है?
नहीं, हमें नहीं लगता है कुछ कि कुछ शांति हो सकती है।
अच्छा, तो हमारे साथ स्टूडेंट जो है वो सन्नी कुमार थे, हम उनसे बात कर रहे थे। प्रतिमा जी, आप कैसे देख रही हैं प्रतिमा जी, जो मणिपुर हिंसा हो रही है, आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा तो 30 सेकंड के लिए कि मणिपुर जो है वो शांत हो जाएगा, कड़ी कार्रवाई होगी।
सर, वो प्रॉब्लम जो है वो स्टूडेंट सब फेस किए हैं।
हम्म।
वहाँ पर तो हम लोग लीगल तरीके से हम लोग तो फेस नहीं ना किए।
हम्म।
स्टूडेंट इतना उन लोग को डिप्रेशन में चले गए थे हमारे सब बच्चे, जो जाने के लिए कभी तैयार ही नहीं हो रहे हैं जो हम लोग जाएँगे, चाहे वहाँ पर जाके एग्ज़ाम देंगे, चाहे पढ़ेंगे।
हम्म। हम्म।
एक तो ये सरकार बोलते हैं कि बेटी पढ़ाओ और बेटी बचाओ। जब मेरा बेटी जाने के लिए और हमारे बच्चे सब जाने के लिए, पढ़ने के लिए, आगे का कैरियर के लिए सोच रहे हैं, तो इस तरह से प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, तो कोई भी पेरेंट्स, कोई भी गार्जियन ये अलाउ नहीं करते जो मेरा बच्चा किसी अदर कंट्री में जाके ये प्रॉब्लम फेस करे।
हम्म।
अगर लीगल नोटिस में राइटिंग के तहत से अगर सरकार देते हैं जो हमारे बच्चे जाते हैं तो उसका टोटल सेफ्टी का गारंटी सरकार लेते हैं, तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है और नहीं अदर कोई पेरेंट्स को प्रॉब्लम होना चाहिए तो हम लोग भेज सकते हैं।
हम्म। हम्म।
जब आदमी का खुद का हम लोग नहीं एचओडी, प्रिंसिपल, शिक्षा मंत्री अगर खुद बोलते हैं आप लोग अपने पे कॉन्फिडेंस लेके आप लोग आइए, यहाँ कुछ नहीं होगा, और कुछ प्रॉब्लम होता है तो खुद बोलते हैं कि आप लोग चले जाइए, आप लोग खुद समझिए, अपना चले जाइए। ना सिक्योरिटी रहते हैं, ना वहाँ का कोई माने प्रिंसिपल रहते हैं, ना कुछ रहते हैं। अगर इस तरह से रहेगा तो आप ही बताएँ जे आप लोग क्या भेजिएगा अपना घर का परिवार को, किसी बच्चा को?
हम्म। आज जो प्रधानमंत्री कह रहे थे उस बात पर यकीन नहीं है प्रधानमंत्री पर?
ठीक है सर, अ, मैं PM से यही रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ चाहती हूँ ये अ, सर इस मासले तीन महीना से ये प्रॉब्लम फेस हो रहा है, पूरा मणिपुर और इम्फाल पूरा जल रहा है, तब से एक्शन क्यों नहीं लिया गया?
हम्म।
तब से एक्शन लेना चाहिए था।
तो खामोशी का जवाब आप चाहती हैं कि क्यों खामोश थे?
क्यों थे? आज दो लड़की को निवस्त्र करके पचास सौ आज हम बोल नहीं पा रहे हैं।
हम्म, निर्वस्त्र किया।
मेरा खुद का शरीर में एक खुद औरत होके हमको इतना मैंने शर्म महसूस हो रहा है। जे जिस तन से आदमी बच्चा को पैदा करता है, आज वो मर्द जात इतना मैंने गिरा हुआ हो गया है जे लड़की को निवस्त्र करके सौ लड़का के बीच में उसको पैरेड किया जा रहा है, ले जा रहा है। क्या इस सेफ्टी का गारंटी सरकार लेते हैं? अगर लेते हैं तो सरकार खुद बोले हाँ हम गारंटी लेते हैं, हम ही अपना बच्चा लोग को सबको भेजते हैं। बेटियाँ इतना दिल्ली से पढ़ रही है, गया से आ रही है, बिहार, पटना से, झारखंड से, कोलकाता से सब लड़की लोग पढ़ने के लिए, अपना कैरियर बनाने के लिए जा रही है और इस तरह से सिचुएशन उन लोग को प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है तो क्यों कोई पढ़ेगा? क्यों बेटी पढ़ाओ और बेटी बचाओ?
सिर्फ नारे तक रह गई ये बात।
तो?
ठीक, हमारे साथ प्रतिमा थी और आपने सुना कि किस तरीके से जो मणिपुर यूनिवर्सिटी के छात्र हैं, पूरी आपबीती जो है वो बताई है कि मणिपुर में जो हिंसा हो रही है और साथ में जिस तरीके से मणिपुर यूनिवर्सिटी जो है बिना किसी गारंटी के बच्चों को बुलाना चाहती है। हालाँकि बच्चे जो है वो आश्वस्त नहीं हैं और बच्चे नहीं जाना चाहते हैं मणिपुर। महीने के बाद जो है वो बोलते हैं कि भाई कड़ी कार्रवाई की जाएगी और जो यहाँ छात्र हैं वो मणिपुर नहीं जाना चाहते हैं। कैसे देख रहे हैं इस पूरे विषय को?
भाई देश के लिए एक बहुत शर्मनाक हादसा हुआ है। पिछले दो महीने से हमारा एक राज्य जो बुरी तरह से जल रहा है और देश के प्रधानमंत्री, देश के हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी दो महीने बाद अपना वक्तव्य जारी करते हैं, वो भी छत्तीस सेकंड का, और सिर्फ यहाँ पर आकर रुक जाते हैं कि घोर निंदा करते हैं और वहाँ जिन्होंने उस राज्य को जलाया है उन्हें कड़ी से कड़ी सज़ा मिलना चाहिए।
हम्म।
तो मेरा ये प्रश्न है कि क्या ये सिर्फ बयान दे देने से जो मृत्यु हुई है, इतने जो राज्य जो बुरी तरह से जला है, क्या वो वापसी होगा? नहीं हो सकता है। आज जिस तरह से कल हमने देखा कि एक है बच्ची को गैंग रेप किया गया और निर्वस्त्र करके घुमाया गया, ये भारत के लिए कितनी शर्मनाक है।
हम्म।
और आज हमारी भारत माँ रो रही हैं, हमारी बेटियाँ रो रही हैं, लेकिन ये सरकार जो है मजबूरी में आज प्रधानमंत्री जी जब ये इतनी घृणित घटना हुई है तो आकर वो अपना बयान दे रहे हैं। तो इस सरकार से हमें कुछ उम्मीद नहीं है। और हमारे आदरणीय नेता श्री राहुल गांधी जी भी गए, उन्हें भी रोक दिया गया। तो जो भी मेरा आपके माध्यम से वहाँ के लोगों से अपील है कि वो शांति बनाएं, क्योंकि वहाँ की जो सरकार है, जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, उससे बहुत कुछ उम्मीद नहीं की जा सकती है। लोगों से ही ये हम अपेक्षा और उम्मीद करते हैं कि वो शांति बनाएं और फिर से राज्य को खुशहाल और।